इस्विल्लाई रख्मानियरहीम अश्राम रेकुम स्टूडेंट्स कैसे आप उमीद है कि आप लोग हैरियत से होंगे आज हम अपना लेक्टर नमबर 11 स्टाट करेंगे और आज हमारा टापिक है अलेक्टोन माइक्रोस्कोप जो है यह मोडिफाइब फार्म है माइक्रोस्को कि और लेक्रोस्कोप थी जो मैगनिफाइब एक बिंड का स्टाब्न के रखा जाता थीक है अंडर अब जाड़न के रखा जाता है वां पर रखा जाता है वहां पर रखाजाथा है वेक्यूम चेमबर के अंदरर रखा दू उसमेब्ट होती है या फिर रिफ्लैक्ट होती है उसके रिफ्लैक्ट होने से को क्या करती तारी है program ऑट्स धीखाती है और क्या बना ओर ती है वह लेर इननाई वह इमिज करती है क्या अप्र खोतोग्राफिक फिलंगरशंग के अब तिंए tengo जो modern electron microscope है वो 0.2 nanometer nanometer ता तो objects को magnified कर सकती है 0.2 nanometer ता तो objects को देखने के लिए use हो सकती है distinguish हो सकती है objects को 0.2 nanometer ता 1 nanometer जो है वो इक्वल होता है 1 by 10 lab mm के ठीक है 1 nanometer is equal है 1 by 10 lab mm के ठीक है तो इतने मतलब distance पर जो है यह distinguish कर सकती है objects को ठीक है और उसके बाद बताया गया है कि electron microscope जो है objects को magnify कर सकती है कहां तक टू लाइक फिप्टी थाउजेंड ताइम्स ठीक है टू लाइक फिप्टी थाउजेंड ताइम्स जो है इसकी क्या होती है मैंडिकेशन पार है तो यह इतना मैंडिक फाय जो है आपके दिखा सकती है हमारे image को अच्छा special condition के अंदर microscope के अंदर हम study कर सकते हैं individual atom को एक individual atom को स्टडी करने के लिए इसके इलावा सेल के प्रेदी के इलिए इन सब के लिए किसको युज़ करते हैं अलेक्रों माइटोस्कोप को यह सैल का इंटर्नल स्ट्रॉक्चर देखने के लिए कि लिए हम अलैक्तों माइक्रोप को यूज कर रहे होते हैं इसके दावा हमारी क्यूज आफ लाइफ जैसे के डिन ने बोगारा प्रोटीन और सब्सक्राइब करने के लिए हम अलैक्तों माइक्रोप को यूज कर रहे होते हैं अब मैक्रोप की दो बेसिकली टाइप्स हैं जिसको डिफर्ट पाइप्स यूज कर रहे होते हैं सब्सक्राइब करते हैं और दूसरी है सब्सक्राइब करते हैं कोई की ऐसी चीज जिसको हुमने स्टेडिय करना हो इसको स्टेडिय करना हो इसको स्टेडिय करते हैं तो किस लिए यूज हो रही होती है यह उसकी स्टेडिय करने के लिए स्टेडिय करने के लिए स्टेडिय करने के लिए इंटर्नल स्टेडिय करने के लिए हम यूज कर रहा हो था ठीक है स्टेडिय करने के लिए स्टेडिय करने के लिए यूज हो रही होती है उसके बार हमारे नेक्स ट्रापिक है वह हो है हिस्ट्री हिस्ट्री अफ देव फर्मूलेशन अफ सैल्थेरी बनाने के लिए जो है वो हिस्ट्री उसकी स्टडी हम करें लिए हिस्ट्री के लिए अगर हम इसकी हिस्ट्री पढ़ें तो पास थे बार्यों जिस बोथ है अरिस्ट्रोटल कि अरिस्ट्रोटल ने क्या वर्ट किया था यह कहते थे अनिमल्स और प्लांट्स जो हैं इन में कोई रिलेशन है अनिमल्स वर्ट जो हैं एक दूस्ट्री की साथे थेकर ठीक है तुम्हें पर चोंडे मालतियक जो थी गयए रिलेशन हिए फ vaigचंश को ने शन्तरे में जिए बाकरोण बतान समक्राव कि वह अनिमल्स पह bardziej गषिसमे इसके बास यह है वो डिसकोबर हुई माईरोस्कोब जो है दिविक हूई जब गर फुजब हुई उसके बास प्लांट और अनिमल भी निचे राथ के लिखा गया तो इन दूसलें ब्रिटिच सांडिस थे इनका नाम था रॉरे जो है रॉबेट हूप जो है देल हैजे 1665 में अपनी स्टाफ मेड माइक्रोस्कोप बनाई और उन्होंने कार्प का एक स्लाइस रख के देखा तो उन्होंने क्या देखा कि उस कार्प के अंदर हनी होम की तरह वह अपार्टमेंट्स मनें वे थे ठीक है इसे आपने देखा हुए छत्ता होता है शहर की मध्यों का इसी तरह उन्होंने देखा कि छोटेए उसके अंदर कॉमपार्टमेंट्स अपने हुए थे ठीक है और उन्हों को बाद में क्या नाम दिया गया सेल्स का ठीक है रॉभट कुक ने अपनी सार पेड जो है मैंकुप क तुरू जो है वो सेल की स्टडी की उसके बाद एक और साइंटिस्ट थे जे डश नेट्रलिस्ट थे इनका नाम था एंटोनी वान लिवन फुक इन्होंने क्या किया इन्होंने अब्जर्ब किया टीनी और इसम्स को ठीक है पाउंट के अंदर टीनी और इसम्स थे यह ने मार स्टाइंटिस्ट थे इनोंने क्या है ने बताया है छी चटोटे-छोटे और inka nama in टीक है गहां तक हम तो यहां तक यह को का सटी प्रिवियूशन है क्या क्या काम किया इसके अंदर हमने यही सारा स्टड़ी किया और इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहूंगी और नेक्स लेक्टर में आपके साथ मिलूंगी अलाहाफिज